अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग? मैं हूं Natasha waqas. आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको सिखाऊंगी कि आप अपनी Eyebrows कैसे फिल कर सकते हैं, जैसे कि मैंने की हुई है। आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है जब आप लोग मेकअप करते हो, आप लोगों को अच्छे से Eyebrows फिल करने नहीं आती, कभी शेप ऊपर नीचे हो जाती है और कभी जो है वो Eyebrows घनी नहीं बनती, कभी आगे से घनी जाती है, कभी फेक लगती है, मतलब काफ़ी ज़्यादा मसले होते हैं भाई आपको मेकअप करते हुए। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगी कि आपको कॉटन बड से Eyebrow बनानी चाहिए या ब्रश से Eyebrow बनानी चाहिए। तो और इसके अलावा मैं आपको बताऊंगी क्या क्या चीज़ें एसेंशियल होती हैं, कौन कौन से प्रोडक्ट चाहिए आपको, कौन कौन से tips और Trick होते हैं Eyebrows को फिल करने के लिए, क्या आप यूँ यूँ करके <laughs> अपने Eyebrows को अच्छे से फिल कर सकते हो। आपका मेकअप भी जो है वो बहुत ही क्लासी लगेगा, बहुत ही आउट क्लास लगेगा और ऐसा लगेगा कि आप सैलून से मेकअप करवा के आए, क्योंकि Eyebrow जो होती है वो मेन पार्ट होती है आपके मेकअप का, कि जब भी कोई आपको देखता है उसकी नज़र जाती है आपकी आंखों पे और आपकी Eyebrows पे। अगर वही अच्छी नहीं बनी होती तो पूरे मेकअप का लुक जो है वो बेड़ा गर्क हो जाता है, उसका सत्यानाश हो जाता है। तो चलिए सीखते हैं कि Eyebrows को कैसे फिल करना है। चलिए आपको टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
ओके भाई, तो सबसे पहले मैं आपको सामान बता देती हूँ कि हमें सामान क्या क्या चाहिए। हमें चाहिए कंसीलर, कोई भी ले सकते हैं आप। उसके अलावा Eyebrow पेंसिल, ब्लैक ब्राउन दोनों कलर में ले लें। किसी किसी की Eyebrows जो है वो बहुत ज़्यादा डार्क होती हैं, तो उस पर जो है ब्लैक और ब्राउन कलर को मिक्स करके यूज़ करना पड़ता है। तो ये जो दो पेंसिल है मेरे पास। उसके बाद जी हमें इसके अलावा अगर आप ये पेंसिल नहीं भी यूज़ करना चाहते तो जो हमारे पास दूसरी पेंसिल आती हैं टू इन वन, मेरे पास यहाँ पे मिस रोज़ की भी है जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है, दूसरी रिदा जैन की है, जिनके एक तरफ जो है स्पूली होता है और एक तरफ जो है वो बारीक सी पेंसिल होती है, जिससे आप आराम से अपने Eyebrows को फिल कर सकते हो और आपको कोई एक्स्ट्रा प्रोडक्ट भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यही चीज़ें जो है वो इनफ होती हैं आपके लिए। आपको मिस रोज़ का भी मैं चेक करा देती हूँ, इसके भी एक तरफ स्पूली है और एक तरफ जो है इसके पेंसिल है, एप्लीकेटर है, जिससे आप अपने Eyebrows को फिल कर सकते हैं लाइक this. और आराम से जिसका स्पूली है ना वही बहुत अच्छा बना हुआ और बहुत सस्ता आता है ये, डेढ़ सौ का आपको आराम से मिल जाएगा और आपका चलता भी चार पाँच महीने आराम से निकल जाता है अगर आप तरीके से यूज़ करें इसको, ठीक है। इसका जो कलर है वो डार्क ब्राउन है और नंबर इसका थ्री है। आज की वीडियो में मैं आपको सारे प्रोडक्ट बता दूंगी जो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आपका पार्लर है नहीं भी है, घर पे मेकअप करते हैं, आपके पास ये सब चीज़ें होंगी तो सही है। हमने इस वीडियो में Eyebrow की थ्रेडिंग भी करनी है, Eyebrow की प्लकिंग भी करनी है और उसके बाद Eyebrow को शेप भी देनी है। तो उसके लिए हमारे पास थ्रेड भी होना चाहिए, सीज़र भी होनी चाहिए हमारे पास, हमारे पास ट्वीज़र भी होना चाहिए। तो सीज़र जो है वो इस तरह की होगी जो आगे से कर्व होगी तो वो ज़्यादा अच्छी होगी, कटिंग करने में आपको ज़्यादा आसानी हो जाएगी उससे। उसके बाद अगर आपके पास पेंसिल भी नहीं है, आपके पास ब्रोज एप्लीकेटर भी नहीं है, आपके पास कोई भी कंटोरिंग का पाउडर है या कोई भी शेड्स हैं जो कि ब्लैक और ब्राउन में है, वाइट शेड है, या आपके पास स्किन कलर में कोई शेड पड़ा हुआ है, आप उससे भी अपने Eyebrows को फिल कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास एग्जैक्ट प्रोडक्ट होगा तो आप कर सकते हो, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो। आपके पास ब्राउन कलर की कोई पेन स्टिक है, कोई पेन केक है जिसका कलर आपके Eyebrow से मैच करता है, आप उससे भी अपनी Eyebrows को फिल कर सकते हो। क्रायोलान का ये जो पेन केक मैं आपको दिखा रही हूँ इसका नंबर वन ज़ीरो वन है और ये प्रोफेशनल मेकअप में यूज़ होता है, ब्राइडल वगैरह में और पार्टी मेकअप पे बड़े बड़े सैलून में वहाँ पे यूज़ होता है ये। अगर आप घर पे यूज़ करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप लोग पेंसिल वगैरह यूज़ कर लो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। ब्रशेज़ आपको कौन कौन से चाहिए मैं आपको दिखा देती हूँ।
इन चारों में से कोई भी एक ब्रश जो है वो आप ले सकते हैं। ये टू इन वन ब्रश है, एक तरफ इसके ब्रश होता है, एक तरफ कोम होता है। ये स्पूली है, सिंपल स्पूली है, ये काशी का ब्रश है और ये थोड़ा सा कर्व में है स्पूली, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो ब्रश है ना, ये सबसे बेस्ट रहता है। ये वन फिफ्टी रुपीज़ का आता है और ये इसके एक तरफ एंजल शेप ब्रश होता है, दूसरी तरफ जो है वो स्पूली होता है और ये सबसे बेस्ट रहता है और सबसे रीजनेबल रहता है। उसके बाद ये ब्रश है, इसका क्या यूज़ है वो भी मैं आपको वीडियो के अंदर बता दूंगी। उसके बाद जी अगर आपकी Eyebrows थोड़ी सी ख़राब हो जाती हैं, फिलिंग करते हुए लाइनर वगैरह भी ख़राब हो जाता है, तो उसके लिए आपके पास कॉटन बड और मिसेलर वाटर हर वक्त अवेलेबल होना चाहिए। मैं आपको काफ़ी वीडियो में बता चुकी हूँ कि मिसेलर वाटर और कॉटन बड से जो है अगर आपका थोड़ा सा लाइनर ख़राब हो जाता है, Eyebrows की फिलिंग ख़राब हो जाती है, तो आप इससे जो है वो नीट कर सकते हैं इस तरीके से। उससे आपको सारा मेकअप रिमूव करना नहीं पड़ता, बस जहाँ से हल्का सा ख़राब हो जाए वहाँ पर आपने कॉटन बड लिया, उस पर हल्का सा मिसेलर वाटर लगाया और उस जगह को जो है कॉटन बड से तरीके के साथ नीट कर लिया। जैसे यहाँ पर मैं आपको डेमोन्स्ट्रेशन भी दे के दिखा रही हूँ। मिसेलर वाटर भी आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, आपका जो भी फेवरेट हो, ठीक है। उसके बाद ये एलोवेरा जेल है। अक्सर लोगों के पास जो है वो ब्रो सेटिंग जेल नहीं होता, तो मैं भी अपनी Eyebrow जो है कभी जो हेयर वैक्स होती है उससे सेट कर लेती हूँ, कभी जो वैक्स जेल होता है बालों पे लगाने वाला उससे कर लेती हूँ, कभी एलोवेरा जेल से कर लेती हूँ। मतलब जो भी मेरे पास प्रोडक्ट अवेलेबल हो उससे मैं अपनी ब्रोज को सेट कर लेती हूँ। तो चलें डेमोन्स्ट्रेशन स्टार्ट करते हैं। आपको नजर आ रहा होगा मेरी Eyebrows की जो है वो शेप नहीं हुई हुई, तो यहाँ पे मैं थ्रेड से अपनी Eyebrow को शेप कर रही हूँ। थ्रेड जो है वो आप कौन सा यूज़ कर सकते हैं, मैंने आपको वीडियो में थ्रेडिंग वाले बताया हुआ था कि प्रोफेशनल जो ब्रोज के लिए थ्रेड यूज़ होते हैं वो कौन से होते हैं। यहाँ पे मैं सिंपल थ्रेड लेके उसी से अपनी ब्रोज की थ्रेडिंग कर रही हूँ। वीडियो की स्पीड मैंने थोड़ी सी तेज़ कर दी है कि आपका टाइम वेस्ट ना हो, और थ्रेडिंग करना भी मैंने आपको सिखाया हुआ है, एक प्रॉपर वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की हुई है जिसके अंदर मैंने आपको थ्रेडिंग दिखाई है। ओके, अगर कहीं से मेरा कोई बाल रह गया और नहीं निकला थ्रेडिंग में तो उसको हम ट्वीज़र से निकालते हैं, ऊपर से नीचे से कहीं पे भी रह गया उस जगह पे बार बार थ्रेड या वैक्स नहीं यूज़ करनी चाहिए, क्योंकि स्किन आपको पता है निकल जाती है, उस जगह की छिल जाती है स्किन। तो ये जो Tooth Brush है मैंने आपको बताया था कि वीडियो में बताऊंगी इसका क्या यूज़ है, आप इससे Eyebrows कैसे बना सकते हैं। तो अक्सर आपने वीडियो में देखा होगा लोग इसको कटिंग करके अपनी Eyebrows को जो है वो इससे कॉम कर रहे होते हैं, लेकिन इससे Eyebrows जो है वो वैसे कॉम नहीं होती जैसे स्पूली से कॉम होती है या जो Eyebrow का अपना ब्रश होता है उससे कॉम होती है। तो इससे बेहतर है कि आप साठ पैंसठ रुपये का एक Tooth Brush ज़ाया करें, आप एक स्पूली और जो angle shape brush two in one आता है जो मेरे हाथ में भी है अभी, आप देख लें कितने अच्छे से इससे Eyebrows को कॉम किया है, Eyebrow के अंदर तक जाके ये Eyebrow को कॉम कर देता है। फिर दूसरी तरफ जो एंगल शेप ब्रश है उससे हम ब्रोज को फिल कर लेते हैं, या फिर इस तरह का जो आता है टू इन वन ब्रश, आप ये वाला भी ले सकते हैं, क्योंकि इसकी तरफ एक, एक तरफ कॉम्ब होता है जो Eyebrows को अच्छे से कॉम्ब कर देता है। जो हमने Eyebrow के अंदर प्रोडक्ट लगाया होता है वो आसानी से सारा प्रोडक्ट जो है वो Eyebrow के अंदर स्प्रेड हो जाता है इवनली। यहाँ पे मैं Eyebrow को फिल कर रही हूँ। मैंने मिस रोज की जो Eyebrow पेंसिल है वो यूज़ की है डार्क ब्राउन शेड के अंदर, ठीक है। मैंने क्या किया, आप देखें मेरी Eyebrows में गैप है काफ़ी ज़्यादा, मेरी Eyebrows बहुत ज़्यादा घनी भी नहीं है, तो मैं हमेशा जब Eyebrow फिल करती हूँ तो पहले जो गैप्स होते हैं उनको फिल करती हूँ, लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ कि भाई ये मेरी Eyebrow की गाइडलाइन है, मैंने इससे बाहर अपनी Eyebrow को नहीं बनाना, इससे मोटा नहीं करना, इतनी ही मेरे फेस पे सूट करती है, तो मैं उसी हिसाब से बनाती हूँ। अब आप देखें मैंने दरमियान में जहाँ जहाँ बाल थे वहाँ पर टच भी नहीं किया, नीचे लाइन बनाई, ऊपर लाइन बनाई और जो दरमियान में गैप थे उनको मैंने फिल कर लिया। उसके बाद स्पूली की मदद से मैं इस प्रोडक्ट को अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ। इवनली सारा प्रोडक्ट जो है वो ब्रोज़ में स्प्रेड हो जाएगा और जिस जिस डायरेक्शन में बाल हैं उसी डायरेक्शन में आपने हमेशा कॉम करना होता है। और ये वाला जब ब्रश है आपको नज़र आ रहा है, ये ब्रश कितना पतला है, तो ये आराम से ब्रोज़ के अंदर चला जाता है और सारा प्रोडक्ट जो है वो फैला देता है। उसके बाद आपको पता है ब्रोज़ को डिफाइन करना है तो कोई भी कंसीलर आपने लेना है और कोई भी फ्लैट ब्रश आपके पास है, फ्लैट ब्रश नहीं भी है तो आप कॉटन बड से भी लगा सकते हैं कंसीलर। तो उससे आपने बहुत ही केयरफुली जो है वो एप्लीकेशन करनी है कंसीलर की ब्रोज़ के इर्द गिर्द, जहाँ पे आपको पता है कि भाई ये मैंने डिफ़ाइन करना है इस एरिया को, वहाँ पे लगाना है कंसीलर और उसके बाद इसको इवनली जो है वो ब्लेंड आउट कर देना है, ठीक है। और दरमियान में भी आपने इस तरीके से लगाना है ताकि आपको आइडिया हो जाए कि दरमियान में इतना गैप आएगा, इससे Eyebrows ऊंची नीची भी नहीं होती। उसके बाद वही Eyebrow जेल लगाना है हमने, तो हमने एलोवेरा जेल लिया, ब्रोज़ को हमने फिल कर लिया था, ब्रोज़ को हमने कंसील कर लिया था। अब जेल लगाना है। जेल लगाने से क्या होता है, ब्रोज़ जो है वो आपकी आठ दस घंटे सेट रहती हैं, प्रोडक्ट जो है वो ऊपर नीचे नहीं होता और ना ब्रो के बाल जो है वो ऊपर नीचे होते हैं। अक्सर लोगों के जो Eyebrows हैं वो बुशीज़ भी होती हैं, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है कि वो अपने ब्रो को सेट कर लें फिल करने के बाद, ताकि बार बार उनको परेशानी ना हो। तो ये हमारी एक Eyebrow सेट हो गई है, दूसरी सेट नहीं हुई थी। तो मैंने बोला था कि अगर आपके पास कोई फ्लैट ब्रश नहीं है तो आप कॉटन बड से साफ़ कर सकते हैं अपनी ब्रोज तरीके से आपने कॉटन बड पे बिल्कुल लाइट सा मिसेलर वाटर लगाया और ब्रोज को नीट कर लिया।
तो इस तरीके आप लोगों ने देखा कि मैंने कैसे अपने Eyebrows फिल की और मेरा ओवरऑल लुक देख लें उसी Eyebrows के साथ। तो I hope कि आज की वीडियो जो है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी और आपके सारे कंफ्यूजन जो है वो आपकी आज की वीडियो से दूर हो गई होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि वीडियो आपको कैसी लगी। और अगर आप सेम वे से अपनी Eyebrows को फिल कर रहे हो या करते हो तो मुझे भी कमेंट करके जरूर बताना। और जब आप इसी वे से अपनी Eyebrows को फिल करो तो मुझे इंस्टाग्राम में टैग करना मत भूलना। और मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिएगा अपना ढेर सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।